आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BIOLOGY Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Assume the cell has a diploid number of 4, मतलब सेल का जो diploid नंबर है 2n जो है वो 4 है। If the above chromosomes are in the tetrad और bivalent stage, मतलब जो क्रोमोसोम्स है इधर जो 4 अमाउंट ऑफ क्रोमोसोम है, अगर वो tetrad या फिर bivalent स्टेज में प्रेजेंट है meiosis में, which statement below is correct about the events of anaphase 1? इनमें से कौन सा anaphase 1 के बारे में जो लिखा है वो करेक्ट है। Two of the tetrads will go to one cell. पहले तो इससे पहले तो हम लोग anaphase 1 का एक बारी डायग्राम देख लेते हैं कैसा होता है, रफ डायग्राम बना लेते हैं फटाफट से। तो हमारा anaphase 1 जो होता है उसमें होमोलोगस क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। कैसे दिखते हैं होमोलोगस क्रोमोसोम, एक बार वो देख लेते हैं। क्रोमोसोम होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा, एक क्रोमोसोम इधर की साइड और एक क्रोमोसोम इधर की साइड, दूसरा क्रोमोसोम जो है वो भी होगा इधर, ऐसे प्रेजेंट होंगे। यहाँ पे जो है सेंट्रोसोम प्रेजेंट होगा, सेंट्रोसोम में भी स्पिंडल फाइबर से अटैच्ड होंगे क्रोमोसोम्स। और यहाँ पे जो है क्योंकि ओवरलैपिंग हो गई होगी थोड़ी सी क्रोमोसोम्स की, तो यहाँ पे थोड़ा सा ग्रीन पार्ट रहेगा, जबकि जो दूसरा क्रोमोसोम है उस पर उसके पास रहेगा रेड पार्ट, क्योंकि यहाँ पे क्रॉसिंग ओवर जाता है जेनेटिक मटेरियल का। क्या हो जाता है, क्रॉस ओवर हो जाता है जेनेटिक मटेरियल का। तो जो सबसे कोने में जो स्ट्रक्चर है इनको हम बोलते हैं सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम ये रिलीज करते हैं स्पिंडल फाइबर्स को, स्पिंडल फाइबर्स को। और जो हमारे होमोलोगस जो क्रोमोसोम जो पेयर हुए थे उनमें से ईच, हर एक क्रोमोसोम जो, हर एक जो होमोलोगस पेयर था उनमें से ईच क्रोमोसोम जो है वो अपोजिट पोल पे पहुंच जाएगा। तो ये होता है anaphase 1, anaphase 1। अब बात करते हैं यहाँ पे लिखा क्या क्या ऑप्शंस में क्या क्या बोल रहे हैं कि two of the tetrads will go to one cell and two will go to other. Although बात बिल्कुल सही बोली है but it is not specific, specific बात नहीं कर रही है कि कौन सा tetrad जो हमारे होमोलोगस पेयर होता है, जैसे होमोलोगस पेयर जो था उनमें से हर एक, हर एक ईच पेयर में से एक एक क्रोमोसोम जो है वो अपोजिट पोल पे पहुंच जाता है। तो इसमें स्पेसिफिकली नहीं दिया हुआ, तो ये ऑप्शन इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट है sister chromatid will break apart and each will go in one of the four cell, मतलब जो सिस्टर क्रोमैटिड है वही ब्रेक अपार्ट कर जाएगी and each will go in one of the four cell. तो ये होता किसमें, ये होता तो है बट ये होता है anaphase 2 में।
anaphase two में यहाँ पे हमें बात करनी है anaphase one की, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। थर्ड बोल रहा है one member of each homologous pair will go into each of the two cell. यही होता है जो एक मेंबर होता है होमोलोगस पेयर का, हर एक मेंबर जो है वो अपोजिट पोल्स पे पहुंच जाता है, तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल करेक्ट बोल रहा है। ऑप्शन फोर बोल रहा है tetrad will separate but each new cell will still be diploid since each chromosome has two chromatids. Cell जो है वो डिप्लॉयड नहीं रहती। सेल डिप्लॉयड क्यों नहीं रहती? क्योंकि वैसे तो टोटल क्रोमोसोम्स, जो टोटल क्रोमोसोम्स, टोटल क्रोमोसोम्स जो सेल के पास थे वो कितने थे? वो थे फोर। अब ईच सेल के पास कितने क्रोमोसोम रह जाएंगे आफ्टर डिवीजन या after meiosis one? Each cell के पास कितने क्रोमोसोम रह जाएंगे? जो रिमेनिंग अमाउंट होगी वो हो जाएगी टू। तो यहाँ पे जो है हाफ हो गए क्रोमोसोम, तो इसलिए क्या हो जाएगा, हैप्लॉइड हो जाएंगे। जो क्रोमोसोम होंगे डिप्लॉइड नहीं होंगे, सॉरी जो सेल्स होंगे वो डिप्लॉइड नहीं होंगे, वो हैप्लॉइड हो जाएंगी। तो इसलिए जो ऑप्शन फोर है वो भी इनकरेक्ट हो गया। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा थ्री, कि one member of each homologous pair will go into each of the two cells.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।